Good morning my dear friends, welcome back to my channel. आज फ्रेंड्स आप लोगों को मैं Winter plant के बारे में केयर टिप्स बताऊंगी कि विंटर के प्लांट को जब हम नर्सरी से लाते हैं या घर पर ही तैयार करते हैं तो ऐसे कौन कौन सी तीन गलतियां हमें नहीं करनी चाहिए और उनकी ग्रोथ बढ़ाने के लिए, फ्लावरिंग के लिए हमें कौन कौन से काम करने चाहिए ये भी बताऊंगी, फर्टिलाइज़र भी बताऊंगी। तो उससे पहले देखिए, मैंने कुछ प्लांट अपने घर पर भी तैयार किए थे कटिंग से। ये दो प्लांट मैंने तैयार किए हैं, विंटर में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और नर्सरी से कुछ बेबी प्लांट भी लेकर आई थी और कुछ प्लांट भी खरीदे थे। तो कुछ बेबी प्लांट मैं लाई थी, उसमें डायंथस था, डॉग फ्लावर था, उसकी ग्रोथ भी दिखा देती हूँ। देखिए ये डॉग फ्लावर है और इसे मैं बेबी प्लांट लेकर आई थी जो काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। सिंगल ब्रांच ज़रूर हैं लेकिन इनकी ग्रोथ थोड़ा और बढ़ने दूंगी, उसके बाद मैं इसे पिंच कर दूंगी। पिंचिंग का मतलब ही वही है फ्रेंड्स कि अपने प्लांट की प्लांट को ज़्यादा घना बनाना। तो यहाँ पर देखिए मेरे सारे प्लांट रखे हुए हैं। तो सबसे पहले जब हम नर्सरी से प्लांट लेकर आते हैं और उसमें सबसे बड़ी गलती ये करते हैं कि जैसे ही हम प्लांट लेकर आते हैं कभी कभी हम पूरे रूट्स को ही ओपन कर देते हैं। तो रूट्स ओपन नहीं करना है। जब भी हम प्लांट लगाएं तो सीधा पॉली बैग निकालना है हमको, नर्सरी वाले बैग निकालकर और गमले में मिट्टी भरकर उसको लगा देनी है। दूसरी बड़ी बात यह है कि जब भी हम गमले के लिए मिट्टी तैयार करते हैं, खासकर विंटर सीजन में, तो जो मिट्टी है वो बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए, बिल्कुल ड्रेन आउट हो जाए पानी। जब भी हम गमले में पानी डालें तो अच्छे से पानी निकल जाए, इस बातों का ध्यान देना है। और जब भी हम गमले में लगाते हैं किसी भी प्लांट को तो ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। विंटर का जो प्लांट है फ्रेंड्स, वो प्लांट हमेशा ओवर वाटरिंग से ही ख़राब होता है, विंटर सीजन का जो प्लांट है। तो जब भी गमले में पानी दें तो हमेशा मिट्टी चेक करके ही देनी है। तो यहाँ पर देखिए मैं बहुत सारे प्लांट मैंने अभी भी दिखाए हैं और दिखा ही रही हूँ जो मैंने अपने घर पर कटिंग से तैयार किया। ये सारे प्लांट मैंने घर पर ही तैयार किया है और कुछ और भी प्लांट है देखिए। तो यहाँ पर कैलेंचू की जो मैंने पिंचिंग की थी उन्हीं को मैंने इस एंड में लगा दिया है और देखिए बहुत अच्छे से ग्रो भी हो गई है। स्पाइडर प्लांट के बहुत सारे पप्स निकले हुए थे, उनको भी मैंने लगा दिया है। तो इतने सारे प्लांट मेरे पास तैयार हो गए हैं और कुछ कुछ प्लांट हैं जिनकी रिपोर्टिंग मुझे करनी है। मैंने कल भी बहुत सारे प्लांट की रिपोर्टिंग की है और कुछ बच भी गए हैं। तो ज़्यादा कटिंग लगाने से यही होता है। और कुछ देखिए यहाँ पर और विंटर सीजन के प्लांट मैं लाई हूँ और बेबी प्लांट है, इनको मैंने लगा दिया है, रिपोर्ट कर दिया है। तो हमें दूसरी बात ये ध्यान देना है कि कुछ विंटर के फ्लावर्स भी दिखा देती हूँ और इनकी ग्रोथ भी दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से। तो अगला टॉपिक यही है, मतलब अगला पॉइंट ये है कि किस तरह से हम अपने प्लांट को बूसी बनाएं और इस तरह के फ्लावर्स ना आए, क्योंकि बहुत कम कम फ्लावर आए हैं।
तो सबसे पहला काम ये करना है कि जब भी गमले में रिपोर्टिंग करते हैं प्लांट, उसमें हमको इस तरह से दो होल बना लेने हैं। होल बनाने का मतलब ये है फ्रेंड्स कि हम जब प्लांट लगाते हैं ना और वाटरिंग करते हैं तो पानी जो है ऊपर ऊपर तक ही रह जाता है, नीचे तक पानी नहीं पहुंच पाता है और नीचे की मिट्टी जो है बिल्कुल सूखी होती है। इस वजह से हमारा प्लांट धीरे धीरे सूखता जाता है। अगर आपने मिट्टी अच्छे से तैयार की है तो आपको होल बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी आप होल बनाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं तो मिट्टी बहुत अच्छे से बनाती हूँ, इस वजह से देखिए आप, मैं आपको होल करके भी दिखा रही हूँ और जो मेरी स्टिक है वो बिल्कुल गीली आ रही है, नीचे तक मैं कर रही हूँ फिर भी बिल्कुल गीली आ रही है। लेकिन कभी कभी ऐसे मेरे प्लांट में भी प्रॉब्लम हो जाता है, ये देखिए गीली है, और कभी कभी ऐसा होता है कि सूखा रह जाता है नीचे। तो इसलिए आप दो दो होल बना लीजिए जो भी प्लांट में लगाते हैं, जिससे कि जब वाटरिंग करें तो पानी अच्छे नीचे तक पहुंच जाए। इसमें भी देखिए इसी तरह का मैं दो होल बना लेती हूँ। तो दूसरा पॉइंट यही है कि हमको जब भी रिपोर्ट करते हैं तो दो होल बना लेने हैं और पानी तभी देना है जब ऊपर की एक से दो इंच की लेयर की मिट्टी सूख जाए। जो गार्डनिंग करते हैं उनको तो अच्छे से ही पता है, लेकिन जो गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं उनको चेक कर कर ही पानी देना चाहिए। और हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, तीसरी बात ये है कि तीसरी बात का ध्यान ये देना है, जब भी वाटरिंग करते हैं तो हम क्या करते हैं कि एक प्लांट को हम जब वाटरिंग करते हैं तो सभी प्लांट को पानी दे देते हैं। तो हमको सभी प्लांट को पानी नहीं देना है, जिस प्लांट को पानी की ज़रूरत है उसी गमले में ही आपको पानी डालना है। तीसरा ये है कि अपने प्लांट को हम बूसी और घना कैसे बनाएं, तो उसके लिए आपको पिंचिंग करना है। शुरू में जब हम प्लांट रिपोर्ट करते हैं या कटिंग से लगाते हैं या नर्सरी से लाते हैं तो उसमें बहुत जल्दी कलियां आ जाती है, तो हमको कलियां को हटाना है, हमको फ्लावर के लालच में नहीं जाना है। देखिए मेरे दो तीन प्लांट है तो ये तो मैंने केयर नहीं किया, इस वजह से बहुत सारे प्लांट सिंगल सिंगल ब्रांच हो गए हैं। चूँकि मेरे घर पे काम था इस वजह से मैं गार्डन में बिल्कुल ध्यान नहीं दे पाई। और ब्रांच आपको दिख रहे होंगे, कुछ हैं जो बिल्कुल लंबे लंबे से हो गए हैं, तो इनको इस तरह से कट कर देना है। आप सीजर की मदद से भी कर सकते हैं, मैंने हाथ से कर रही हूँ क्योंकि बिल्कुल सॉफ्ट होती हैं इनकी ब्रांच, तो हाथ से भी कट जाते हैं। तो इस तरह से पिंचिंग करना है। जो बिल्कुल सिंगल ब्रांच जा रहे हैं उनको आप ज़्यादा नीचे से चार, कम से कम तीन चार इंच का भी कट कर सकते हैं। और उससे क्या होगा, एक एक ब्रांच में तीन तीन चार चार ब्रांच आएंगी, दो दो ब्रांच आएंगी, तो आपका प्लांट जो है बहुत अच्छे से घना हो जाएगा। पिछले साल का मेरा जो गुलदाउदी का प्लांट था उसको मैंने शुरू से पिंच करना स्टार्ट किया था, तो आप लोगों ने देखा होगा, मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं Winter plant जो कैसे थे मेरे गार्डन में, काफ़ी अच्छे हेल्दी थे, पॉली बैग में लगे हुए थे और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहे थे। लेकिन पता नहीं क्यों इस बार लग रहा है कि उतने ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं हो पाएगी। और इस तरह से आपको पिंच कर देना है। तो कुछ प्लांट मैं आपको दिखाती हूँ जिनकी हालत कैसी है अभी इस समय, जिसको मैंने केयर नहीं किया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने पिंच किया था और देखिए बिल्कुल कम से कम तीन से चार इंच के ही गमले में लगा होगा, चार इंच भी नहीं होगा। और देखिए कितना बूसी है। और इस प्लांट को देखिए, इसमें लगभग दो तीन ही ब्रांच निकले हैं क्योंकि इनकी मैंने केयर नहीं की, पिंचिंग नहीं की। तो अभी मैं क्या करूँगी, इसको बिल्कुल आधा आधा कट कर दूंगी। देखिए दो दो तीन तीन ब्रांच है और ये बहुत खूबसूरत वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। और यही आपको भी करना है, अपने गुलदाउदी के प्लांट में जो है पिंचिंग करनी है। वैसे तो Winter plant के जितने भी प्लांट हैं उनको आप पिंच करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच, जैसे डॉग फ्लावर है, डॉग फ्लावर को भी कर सकते हैं, पिटूनिया है, पिटूनिया को भी करना है। यहाँ पर मैंने कुछ और भी प्लांट रखे हैं देखिए गुलदाउदी के, जिसके मैंने पहले शॉपिंग की थी और इसको मैंने पिंच किया था, आप लोग से शेयर भी किया था। काफ़ी लंबे लंबे ब्रांच थे तो मैंने इसे कट करके इसकी कटिंग भी लगा ली थी। तीसरा और कारण बताना चाहूँगी कि देखिए इस तरह से इंसेक्ट अटैक होने लगे हैं, ब्लैक कलर के कीड़े। तो इस तरह के ब्लैक कीड़ों के लिए आपको इंसेक्टिसाइड अप्लाई करना है। मैं भी आज सुबह सुबह उठी हूँ और मैं अभी करूँगी। ज़्यादातर हो सके तो आप शाम को ही इंसेक्टिसाइड अप्लाई कीजिए, जिससे कि अच्छे से प्लांट में इंसेक्टिसाइड का असर हो सके। तो इस तरह के अभी मौसम ख़राब होने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम आती है। हमारे यहाँ थोड़ी कभी कभी बदली भी हो जा रही है, बादल आ जा रहे हैं और विंटर सीजन में ये प्रॉब्लम होती है। तो इंसेक्टिसाइड अपने सारे प्लांट में आपको अप्लाई करना है, जिससे कि इस तरह की समस्या ना हो। काले कीड़े और पीले कीड़े होने से प्लांट की ग्रोथ भी रुक जाती है और प्लांट ख़राब होना स्टार्ट कर देता है। तो आपको इस तरह से करना है। और जो भी प्लांट की आप पिंचिंग करते हैं ना, देखिए इस तरह से, तो लगभग तीन से चार इंच की यदि आप कटिंग लगाते हैं, या छोटी भी कटिंग रहती है तीन इंच की, वो भी बहुत अच्छे से लग जाती है। तो जितनी भी मैं पिंचिंग कर रही हूँ उनको भी मैं लगा दूंगी। अगर ग्रो होते हैं तो ठीक है, नहीं तो मेरे पास तो बहुत सारे प्लांट है ही कटिंग से, लेकिन हमेशा ऐसा लगाना चाहिए। उसका और कारण बताना चाहूँगी, जिससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपका जो प्लांट है ना वो सारे एक साथ फ्लावरिंग करने लगेंगे, फिर बाद में हमारे पास प्लांट नहीं बचते हैं। तो अगर आप बीच बीच में इस तरह से कटिंग लगाते रहेंगे तो आपका जो प्लांट है वो काफ़ी दिन तक फ्लावरिंग करेगा और आपके पास नए प्लांट तैयार होंगे, तो उनसे जो है आप ज़्यादा दिनों तक फ्लावरिंग ले सकते हैं और नया प्लांट आपका तैयार हो जाएगा। तो आपका गार्डन जो है फूलों से काफ़ी दिनों तक भरा रहेगा। कुछ एस्टर के प्लांट भी मैं लेकर आई थी, उसकी भी मैंने पिंचिंग की है, आपको दिख रहा होगा तीन तीन चार चार ब्रांच निकले हैं। तो एस्टर के लगभग मैं पाँच या छः प्लांट लाई थी। अब चलिए फर्टिलाइज़र की बात करते हैं कि किस तरह का फर्टिलाइज़र दें जिससे कि इनकी ग्रोथ अच्छी हो। तो फ्रेंड्स मेरे पास वर्मी कंपोस्ट ख़त्म हो गए हैं, आज नहीं है, तो मैं आज डी ए पी का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये भी बहुत अच्छे से काम करता है। तो कई लोग केमिकल यूज़ नहीं करना चाहते हैं, तो आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा गमले में, एक एक चम्मच, जिस हिसाब से आपका गमला है या ग्रो बैग है उस हिसाब से। और डी ए पी के जैसे छोटे छोटे दाने हैं मेरे, तो लगभग सात से आठ दाने एक एक प्लांट में मैं डाल दूंगी। बिल्कुल छोटे छोटे हैं तो कम से कम दस दाने डाल दीजिए ग्रो बैग में। और इस तरह से मैं भी सात आठ दाने एक एक ग्रो बैग में मैं डाल रही हूँ, जो नर्सरी वाले बैग आते हैं। इनसे क्या होगा कि इनकी ग्रोथ अच्छी अच्छी होगी।
तो डी ए पी का इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर डी ए पी नहीं है तो वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट या तो घोल बनाकर डाल दीजिए या फिर सूखा पाउडर फॉर्म में डाल दीजिए। मेरे पास नहीं है इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो मैं वर्मी कंपोस्ट का ही ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। तो डी ए पी के दाने भी बहुत अच्छे कारगर हैं, बहुत अच्छे से प्लांट की ग्रोथ बढ़ाते हैं। और अपने प्लांट को आप इस तरह से फ्रेंड्स इन कुछ गलतियों से आप बचा सकते हैं और कुछ केयर से अपने प्लांट को अच्छे से आप ग्रोथ भी दे सकते हैं, अच्छे से बूसी बना सकते हैं, घना बना सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हम फ्लावरिंग भी ले सकते हैं। तो ये सारे प्लांट देखिए लगभग मेरे पॉट में लगाने के लिए तैयार हो गए हैं और मैं आज शाम को बहुत सारे रिपोर्टिंग भी करूँगी और कुछ फ्लावर्स भी दिखाती हूँ मेरे गार्डन के। पिटूनिया की ग्रोथ देख लीजिए काफ़ी अच्छी है, चार ही प्लांट मुझे मिल पाए थे। और मेरे यहाँ अब काम जो है कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, तो मुझे अब गार्डनिंग सेटिंग करनी है, लेकिन टेंशन काफ़ी है क्योंकि मैं कैसे अरेंज करूँगी, आप समझ सकते हैं कितना मुश्किल होता है अरेंज कर पाना। तो देखिए इस तरह से पेंट का काम भी कंप्लीट हो गया है, धीरे धीरे स्टार्ट करूँगी। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर आप लोग को पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।